स्वागत है बच्चों आपका Self Study के चैनल में। और आज हम एक Current टॉपिक जिसमें माउंटबेटन की जो डायरी है उसको बाहर आने से रोकने के लिए ब्रिटिश सरकार जो है वो 6 करोड़ रुपया, हमारे अपने भारत की करेंसी में 6 करोड़ रुपया और यूके की करेंसी में 6 लाख पाउंड जो है वो खर्च करने को तैयार हुए हैं। वो कह रहे हैं हम इतना भुगतान कर देंगे। दरअसल बात क्या है, पूरी बात के बारे में इसमें चर्चा करने वाले हैं कि एक राइटर हैं यूके के जिनका नाम है एंड्रयू लोनी, वो एक किताब लिखना चाहते हैं और वो किताब लिखने के लिए उनको माउंटबेटन की डायरी चाहिए। अब आप सोचोगे कि डायरी का क्या रोल है, अभी करेंगे सारी बातें अच्छे से हम करने वाले हैं कि माउंटबेटन कौन है, उनके बारे में कुछ चीज़ें आप लोगों को बताने वाला हूँ, क्यों ये डायरी बाहर आने से ब्रिटिश गवर्नमेंट को डर लग रहा है, अगर आ गए तो पाकिस्तान और भारत के साथ जो इनके रिश्ते हैं वो ख़राब हो जाएंगे, और भी जो मतलब कि ब्रिटिश की जो एक इज्जत है वो ख़राब हो जाएगी, ब्रिटिश हुकूमत या ब्रिटिश राजघराने की इज्जत वो ख़राब हो जाएगी। तो इसको लेके इनको बड़ा डर लग रहा है और इसलिए वो 8 लाख डॉलर, डॉलर हैं ये, और पाउंड की बात करूं तो 6 लाख पाउंड, और हमारी भारतीय करेंसी में बात करूं तो 6 करोड़ रुपया खर्च करने को तैयार हो गए हैं। अब ये देने, दे रहे हैं, भुगतान कर रहे हैं। एक यूनिवर्सिटी है, अभी उसके बारे में बात करूंगा मैं। तो सबसे पहले माउंटबेटन के बारे में बात कर लेते हैं। कौन है माउंटबेटन? भारत और पाकिस्तान का विभाजन करने वाले ये वही हैं। भारत के अंतिम वॉइसरॉय ये वही हैं। स्वतंत्र भारत के पहले गवर्नर जनरल ये वही हैं। तो बात क्या है, थोड़ा सा इसके बारे में आपको ब्रीफ कर देता हूं कि ब्रिटेन का ये एक लेखक है, उनका नाम है एंड्रयू लोनी। वो एक किताब लिखना चाहते हैं और उस किताब को लिखने के लिए ऑलरेडी उन्होंने करोड़ों रुपए खर्च कर दिए हैं। किस लिए? कि माउंटबेटन की डायरी उनको मिल जाए। साथ ही साथ वो माउंटबेटन की डायरी के साथ जो माउंटबेटन की जो वाइफ है लेडी माउंटबेटन, उनकी भी वो डायरी पाना चाहते हैं। डायरी क्या होती है <laughs> ये सोच रहे होगे। देखिए डायरी क्या होती है क्योंकि कई इंसानों को अपनी दिनचर्या लिखने की आदत होती है कि हाँ वो अपनी सारी बातें एक डायरी के अंदर लिख लेते हैं कि आज ये किया, आज इतने बजे उठे, आज मेरे साथ ये हुआ, सारी बातें उस डायरी के अंदर होती हैं। और लॉर्ड माउंटबेटन या फिर कहें लेडी माउंटबेटन को ये आदत थी कि ये अपनी सारी दिनचर्या वहां पर उस किताब में लिखा करते थे या कहें कि उस डायरी के अंदर लिखा करते थे। अब ये बात, अ, एंड्रयू लोनी को पता है कि भाई ये लिखा करते तो मुझे जानना है इनके बारे में, मुझे भी इनके बारे में एक बुक लिखनी है, तो मुझे कृपया करके वो डायरी दे दीजिए। अब ब्रिटिश हुकूमत ये बात डर रही है कि अगर ये बात बाहर आ गई, मतलब कि इनकी डायरी में जो बातें लिखी हुई हैं वो बाहर आ गई तो ब्रिटिश राजघराने की इज्जत को खतरा आ जाएगा, भारत पाकिस्तान के ऑलरेडी जो मैंने कहा कि रिश्ते पे खतरा आ जाएगा। अब क्या हो रहा है इसके बारे में थोड़ा सा मैं आप लोगों के बारे में इसको मैं बता देता हूँ। अब पब्लिक डोमेन में तो आने देना चाहती है नहीं। आगे ये है माउंटबेटन, इनके बारे में थोड़ी बहुत मैं आप लोगों को बताऊं तो कि कौन है क्या है। अ, भारत के आखिरी अंग्रेज जैसे मैंने कहा, और नाइनटीन एटी, 1948 की बजाय 1947 में ही इन्होंने अखंड, अ, पहले एक, एक साल पहले ही देश को आज़ाद करवा दिया था, कि बात क्या थी। अभी एक चीज़ आपने कभी सोची है कि माउंटबेटन ये जो भारत का मतलब कि आज़ाद करवाने आए थे ब्रिटिश सरकार से, ब्रिटिश गवर्नमेंट से या फिर ब्रिटिश हुकूमत से जो आज़ाद करवाने आए थे भारत को, उनको इतनी महत्वपूर्ण जिम्मेदारी दी क्यों गई, मतलब इनको क्यों इतनी महत्वपूर्ण जानकारी क्यों दी गई, जिम्मेदारी क्यों दी गई, कभी सोचा इस बारे में? तो रीज़न ये है कि ये जो माउंटबेटन है इनका सीधा सीधा रिश्ता है ब्रिटिश की रॉयल फैमिली है वहां से, ये पोते पर पोते हैं ये महारानी विक्टोरिया के। तो महारानी विक्टोरिया के पोते होने के कारण भाई ये सीधा राजघराने से इनका संबंध हो गया। तो उनको कहा गया कि भाई जाओ, जाकर आप भारत को ब्रिटिश सरकार से अलग कर दीजिए, ब्रिटिश हुकूमत से अलग कर दीजिए, उनको आज़ाद करवा दीजिए। तो जब ये यहाँ पर आए थे तो इनके सामने दो चीज़ें रखी गई थी। ये एक मॉडल लेकर आए थे। इनका मॉडल क्या था कि पाकिस्तान की जैसे मांग चल रही थी उस वक्त, जिन्ना कह रहे थे हमें पाकिस्तान चाहिए, मुस्लिम के लिए अलग कंट्री चाहिए, तो इन्होंने एक मॉडल दिया था, या फिर कहें कि वहां पर जो उस वक्त के जो मंत्री थे, जितने भी बड़े बड़े राजनेता थे, तो वो ये चाहते थे, मंत्री तो मैंने गलती से बोल दिया, राजनेता जितने भी बड़े थे, तो वो ये कह रहे थे कि भाई ठीक है अगर आप देना ही चाहते हो, या इनका भी यही मत था, मतलब जो मैं मत बता रहा हूँ कि ये कह रहे थे कि ब्रिटिश पाकिस्तान जो है अलग राष्ट्र बन जाए, भले ही मुस्लिम के लिए अलग बन जाए, लेकिन तीन क्षेत्र वो छोड़ दें। तीन क्षेत्र किसके लिए? कि डिफेंस, विदेशी संबंध और संचार, ये तीन क्षेत्र अखंड भारत के लिए, यानी एक अखंड भारत का एक सपना था, ये बनाने की कोशिश कर रहे थे कि ये जो चीजें हैं, डिफेंस हो गया, विदेशी संबंध हो गए, संचार हो गए, ये तीनों चीजें भारत संभालेगा, यानी एक ही देश संभालेगा। बाकी आप ये काम कर लीजिए, आप पाकिस्तान बना लीजिए, आप उसमें मुस्लिम रख लीजिए, आप अपने हिसाब से वहां पे कानून बना लीजिए। जैसे होता नहीं है हमारे अभी भारत के अंदर, अगर मैं किसी क्षेत्र मतलब किसी राज्य की बात करूं, चाहे वो पंजाब, हरियाणा, गुजरात, राजस्थान, किसी की भी बात करूं, तो इसके अंदर क्या है कि अपने अपने जो राज्य हैं उनको राज्य सूची के अंदर कुछ कानून दिए गए हैं, जैसे पुलिस होगी, शिक्षा होगी, तो वो उनके आधार पर अपने वहां पर कानून बना लेते हैं। ऐसी ग्रेट ऑटोनॉमी दी जा रही थी पाकिस्तान को उस वक्त कि आप एक काम कर लीजिए, दो राष्ट्र ना बनकर एक राष्ट्र बन जाइए, लेकिन आप अलग अलग सिस्टम रख लीजिए अपने यहाँ पे। तो जिन्ना इस बात पे अड़ गए थे कि नहीं भैया हमें तो ये चीज चाहिए नहीं, अपने को तो चाहिए एक अलग से, हम हम डिफेंस संभालेंगे, हम ही विदेश संबंध संभालेंगे, हम ही संचार संभालेंगे। तो ये बात थी। तो ये माउंटबेटन ने क्या किया, ठीक है अभी नहीं मान रहे तो क्या इलाज कर सकते हैं, तो उन्होंने 1948 की बजाय एक साल पहले 1947 में ही भारत को आज़ाद करवा दिया था, या कहें कि ये काम आगे बढ़ा दिया था। अब उस वक्त आप लोगों को याद हो तो मैं एक चीज़ यहाँ पर सारी चीज़ें मैंने लिखी हुई हैं जो मैंने आप लोगों को बोली हैं, वो सारी चीज़ें आपको मिल जाएंगी। एक Telegram group है Self Study के नाम से ही Telegram group मिल जाएगा आप लोगों को, तकरीबन साढ़े चार हज़ार के आसपास वहाँ पर आप लोगों को सब्सक्राइबर हैं या लोग जुड़ गए हैं वहाँ पर जाके आप इसकी इस पूरी पीडीएफ को वहाँ पर ले सकते हैं। और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना, अभी बीच में बोल दूँ क्योंकि लास्ट तक पता नहीं भाग जाते हो। ओके, तो अब क्या होता है कि तीन चीज़ें थी, मैं आप लोगों को एक खाली पेज मिल जाए मुझे कहीं पर, हाँ तीन चीज़ें थी उस वक्त। एक होती थी प्रिंसली स्टेट। प्रिंसली स्टेट यानी कहें कि राजघराने कह लो इनको, राजघराने। देखा ऐसा नहीं था कि राजघराने खत्म हो गए थे, उस वक्त राजघराने हुआ करते थे। राजघराने हुआ करते थे तो ये क्या होते थे, यहाँ पे राजा का सिस्टम चलता था। अब ये क्या थे, इन्होंने अपना सुपर राजा एक तरीके का, मतलब सबसे बड़ा राजा लंदन को ही मान लिया था कि भाई लंदन की जो महारानी है विक्टोरिया, वही हमारी सबसे बड़ी राजा है, हम उन्हीं की आज्ञा का पालन करेंगे, उनको इसके बदले में टैक्स दे देंगे और कभी युद्ध हुआ तो अपनी सेना की सेवा हम ब्रिटिश हुकूमत को दे देंगे। तो ये हुआ करता था, ये एक तरीके का अपना राज तो संभालते थे लेकिन अपने ऊपर लंदन को ये मानते थे कि भाई वही सबसे बड़े राजा हैं। तो एक ये थे। अब दूसरे आते हैं ब्रिटिश इंडिया। तो ब्रिटिश इंडिया कौन हुई भाई भारत कि भाई ये तो आपको पता ही है कि ब्रिटिश इंडिया नाम से भी चीज़ें हुआ करती थी। ब्रिटिश इंडिया का मतलब होता है कि इन क्षेत्रों के ऊपर सीधा सीधा अधिकार होता था ब्रिटिश हुकूमत का। मतलब जैसे बंगाल हो गया, उत्तर प्रदेश हो गया, बिहार हो गया, जो बक्सर प्लासी के जो युद्ध हुए थे उसमें जीती गई जगह जिनका जिनमें इनका सीधा कंट्रोल हुआ करता था, ये संभाला करते थे। और एक चौथी चीज होती थी, तीसरी जो थर्ड जो चीज हुआ करती थी वो थी प्रेसिडेंसी। ये एक तरीके की कह लो उनको यूनियन टेरिटरी, केंद्र शासित प्रदेश कह सकते हैं आप। तो यूनियन टेरिटरी हुआ करती थी, उनका इनके ऊपर सीधा कंट्रोल इन्हीं का हुआ करता था, जहां से कंट्रोल किया करते थे। अब क्या होता है, जब ब्रिटेन जो है वो भारत से जाने लगा तो उन्होंने प्रिंसली स्टेट को कहा कि देख लो अब हम तो जा रहे हैं, अपना सामान बोरिया बिस्तर उठा के हम तो यहाँ से निकल रहे हैं, आप देख लो राजघरानों कि आपको पाकिस्तान में मिलना है या भारत में मिलना है, ये आपके ऊपर है। एक तरीके से इन्होंने तो भारत को टुकड़ों में बांटने में कोई कसर तो छोड़ी नहीं थी उस वक्त, कि आप कहें कि उस वक्त जितने भी राजघराने थे उनको ये बोल देना कि आप अपनी मर्जी से देख लीजिए, आप पाकिस्तान में जाना चाहते हो तो ठीक, आप भारत में जाना चाहते हो तो ठीक, आप कहीं नहीं जाना चाहते, अकेले रहना चाहते हो तो ठीक। मतलब अकेले रहने का मतलब क्या है, एक अलग से एक देश बनाना। तो ये जितना हो सकते थे उतने ही देशों में तोड़ना चाहते थे भारत को। ये तो उस वक्त सरदार वल्लभ भाई पटेल और वीपी मेनन की बुद्धि इतनी ज्यादा तेज थी, उन्होंने इतना बढ़िया इन्होंने सोचा कि इस चीज को प्रोपोगेट ही नहीं होने दिया। वो फर्द नहीं गए, इन सभी राज्यों को या इन सभी राजघरानों को भारत में मिला लिया था। अभी जैसे कुछ हैदराबाद की निजाम, जूनागढ़ हो गए, इन्होंने कोशिश की थी भारत से अलग रहने की, बट इनको भी मिला लिया गया, बाय हुक बाय क्रुक जैसे भी इनको मिला लिया गया। अभी इनके ऊपर मैंने एक वीडियो की है पॉलिटी की, जो लूसेंट की तरफ से आती है पॉलिटी, उसमें मैंने ये चीज़ें कवर की है, तो जाकर आप देख सकते हैं, उसमें भी मैंने चीज़ें बताई हुई हैं कि कैसे उन्होंने किया है। आपको एक प्लेलिस्ट अलग से मिल जाएगी पॉलिटी के नाम से, लूसेंट फ्रॉम पॉलिटी, तो वहाँ पर आप लोगों को बहुत सारी वीडियोज़ मैंने करवा चुका हूँ, तो वहाँ पर आप इन चीज़ों को देख सकते हैं। तो अब आगे बात बात बढ़ाते हैं। अब क्या हुआ 1959 के अंदर, एक मिनट, हाँ, 1959 के अंदर माउंटबेटन को, थोड़ी सी मैं इनके बारे में चर्चा कर लेता हूँ। 1959 के अंदर माउंटबेटन को क्या किया गया, ये सारी बातें यहाँ लिखी हुई हैं। ओके, यहाँ ये रही, ये सारी चीज़ें वहाँ हैं, मैं कहीं और से नहीं लेके आ रहा हूँ, ये सारी चीज़ें यहाँ लिखी हुई हैं। उनको, इनकी हत्या कर दी गई थी, सब चीज़ें। तो उन्नीस सौ उनसठ में क्या गया, माउंटबेटन को चीफ ऑफ द स्टाफ बना दिया गया। चीफ ऑफ द स्टाफ का मतलब होता है रक्षा मंत्री पद दिया गया। देखो राजघराने में क्या होता है कि जो राजकुमार होता है ना, तो उसको ब्रिटिश नेवी के अंदर सर्विस देनी पड़ती है ताकि वो ये चेक कर सकें कि राष्ट्र के प्रति उनका समर्पण कैसा है। तो नेवी इनके लिए बहुत बड़ी चीज होती है, ब्रिटिश वालों के लिए नेवी बहुत बड़ी चीज हुआ करती है। तो जब ये नेवी में चीफ हुआ करते थे तो आयरलैंड के अंदर क्या हुआ, 1979 के अंदर एक I R A, I R A, ये छुट्टियां मना रहे थे वहां पर, तो I R A के आतंकियों ने इनके ऊपर हमला कर दिया, इनकी बोट के अंदर बम छुपा दिया और उनकी यहाँ पर डेथ हो गई थी। तो ये इनकी एक जर्नी रही है जो मैंने आप लोगों को बताया है। अब वर्तमान में क्या है, अब देखिए बात क्या हुई कि भाई जब जिन्ना को ये मना रहे थे अखंड भारत के लिए, वो माने नहीं। 1948 के बजाय इन्होंने 1947 में वो चीज़ करने की ठान ली कि भाई ये ठीक है, ये नहीं मान रहे तो हम एक साल पहले ही भारत को आज़ाद कर देते हैं। जिन्ना के, जिन्ना तो माना नहीं, उसको तो अपना ही अलग देश चाहिए था, तो ठीक है। तो इन्होंने क्या किया, ये रही रेड क्लिफ को बुलाया कि भैया आओ। तो ऐसा क्लेम किया जाता है कि जब रेड क्लिफ आया तो वहां पर सीधे ही मैप लिया और मैप लेने के बाद ऐसे ऐसे टेढ़ी टेढ़ी लाइनें खींच दी और कहा कि लो भाई हो गया विभाजन। उस वक्त कोई ग्राउंड वर्क नहीं किया गया था। इवन जब ये चीजें की गई थी तो गांव जो थे वो आधा बट गया था, मतलब एक गांव, पूरा एक गांव वो आधा पाकिस्तान में हो गया था, आधा भारत के अंदर हो गया था। इस बेढंग से ये बॉर्डर डिजाइन किया गया था। तो ब्रिटिश गवर्नमेंट को डर ये है अगर ये डायरी बाहर आई तो इसके अंदर जो भाई आदत क्या थी उनको, डायरी लिखने की आदत थी कि भी अपनी सारी दिनचर्या उस डायरी के अंदर लिखेंगे। अब अगर माउंटबेटन की वो डायरी हाथ आ गई, जो भी एक राइटर हैं जिनका नाम क्या है मैंने लिखा हुआ है, एंड्रयू लोनी, तो एंड्रयू लोनी के हाथ में अगर वो डायरी आ गई तो ये बात वो लिख देंगे, और लिख देंगे तो भाई कि भाई जिस ढंग से इनका विभाजन किया गया वो बहुत बेढंग से किया गया है, तो उससे रिश्ते खराब हो जाएंगे। तो ये चीज थी। अब क्या होता है, ये देखिए माउंटबेटन के बारे में यहाँ पर, हाँ ये है एंड्रयू लोनी। अब ये अपनी बुक कौन सी छापना चाह रहे हैं, इनकी बुक आ रही है देयर लाइव्स एंड लव्स। एक तो ये, अब इनको इज्जत का खतरा क्या है वो मैं आपको बता देता हूं। एक्चुअल में एंड्रयू लोनी एक ये जो किताब है, इसके आ, किताब के ये जो डायरी है, इसके कुछ पेजेस पब्लिक डोमेन में आ गए थे, और जब पब्लिक डोमेन में आए इनके पेजेस, इनकी डायरी के पेजेस, इनके इन दोनों को आदत थी, लेडी माउंट लेडी माउंटबेटन, एडविन नाम इनका, एडविन माउंटबेटन है, और ये माउंटबेटन। तो क्या हुआ, इन दोनों इन डायरी के पेजेस बाहर आए तो यहां पर लोगों को पता चला कि ये दोनों पति पत्नी जो हैं वो एक दूसरे के प्रति वफादार नहीं है। वफादार का मतलब है कि भैया इन भाई साहब के, इन माउंटबेटन के चक्कर चल रहे थे बहुत सारी औरतों के साथ, और इधर इन मोहतरमा के भी सेम टू सेम बहुत सारे लोगों के साथ चक्कर चल रहे थे, बहुत सारे व्यक्तियों के साथ चक्कर चल रहे थे। तो इवन इनके बच्चे भी क्लेम करते हैं कि हमारे माता पिता का अफेयर एक्स्ट्रा रहा है, इनका काफी सारी औरतों के साथ, इनका काफी सारे मर्दों के साथ। और जब ये बात आ रही है तो सीधा सीधा सवाल उठता है। अभी आप यही सोचेंगे कि हमें क्या लेना देना अगर इनके चक्कर चल रहे हैं तो भारत का क्या लेना देना। अरे भारत का इसलिए लेना देना, एक तो बॉर्डर का इशू हो गया, दूसरा इशू हो गया इनका, अगर ये बात उठती है तो बात उठती है यहां पर नेहरू के ऊपर, पंडित नेहरू के ऊपर ये सीधा सीधा प्रश्न उठ जाता है, क्योंकि कहा जाता है कि ये, ये जो लेडी माउंटबेटन है और पंडित नेहरू के रिश्ते रहे हैं, ऐसा क्लेम किया जाता है, मैं कोई बात नहीं बोल रहा हूं, ऐसा क्लेम किया जाता है ये चीजें रही हैं। तो सीधा सीधा क्वेश्चन यहां उठता है, अगर ये चीज बाहर आती है तो काफी ज्यादा बवाल होने वाला है। और ये एक यूनिवर्सिटी है साउथहैम्पटन, इसको 6 लाख पाउंड देने की बात की गई कि देखो बाहर नहीं आने देनी चाहिए वो डायरी, और वो इस यूनिवर्सिटी के अंदर रखी हुई है। अब ये जा जो महाशय जो है वो यही चाह रहे हैं। और इनकी बुक का नाम आप देखेंगे ना, इनके बुक का नाम है देयर लाइव्स एंड लव्स, यानी इनकी जिंदगी और इनके प्यार, द माउंटबेटन एंड्रू लोनी ये बात लिख रहे हैं। अब ऐसा कर कैसे रहे हैं ये, देखिए ये व्यक्ति 2.5 करोड़ रुपए खर्च कर चुके हैं ये बुक लाने, ये डायरी लाने के लिए। एक कानून चलता है ब्रिटेन के अंदर, उस कानून का नाम है फ्रीडम ऑफ इंफॉर्मेशन। जैसे भारत में आरटीआई है, right to right to information के नाम से, ऐसे ही यहाँ पर ब्रिटेन के अंदर, यूके के अंदर ये का, कानून चलता है freedom of information. Freedom of information के तहत ये कहते हैं कि मुझे जानने का अधिकार है, हर चीज़ जानने का अधिकार है कि भाई उस डायरी के अंदर क्या लिखा हुआ है। इधर ब्रिटिश हुकूमत कह रही है कि ना बाबा ना, ऐसा तो नहीं हो पाएगा, हम तो पहले ही कर चुके हैं, 6 करोड़ रुपया हम दे चुके हैं, और 6 करोड़ रुपया का मतलब छोटी मोटी रकम नहीं होती, काफ़ी बड़ी रकम है। सोच रहे हो कि मतलब वो चीज़ बाहर आने के, मतलब डायरी बाहर आने से रोकने के लिए वो इतना खर्चा कर रहे हैं, सोचो उनको कितना डर लग रहा होगा। ये हो गया अपना। तो उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को सारी चीज़ें समझ में आ गई होंगी, और जैसी ही चीज़ें इसके ऊपर अपडेट होती हैं आप लोगों को बता दी जाएंगी कि क्या हुआ, वो डायरी बाहर आई कि नहीं आई। फिलहाल इसके ऊपर तो अदालत में केस चल ही रहा है, इनके ऊपर काफ़ी सारे मतलब बहस हो रही है, पैसा दिया जा रहा है। उम्मीद करते हैं कि इसके ऊपर जल्दी कुछ अपडेट आए और आप लोगों को चीज़ें बता दी जाएंगी। तो इस वीडियो से रिलेटेड सेम अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का, Facebook Group का, Facebook Page का आपको लिंक दिया होगा, जाकर ज्वाइन कर लीजिए। और वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक करिए, और चैनल Self Study के नाम से ही है, मैंने यहाँ पे लगा दिया है क्योंकि ये वीडियो मैं फेसबुक पे भी देने वाला हूँ, तो वहाँ पर आप देख रहे हैं तो जाकर यूट्यूब पे इसे सब्सक्राइब कर लीजिए और दोनों को ही शेयर करिए, वीडियो को भी शेयर करिए और चैनल को भी शेयर करिए। तो बस आज के लिए इतना ही था, इसमें कोई अपडेट होती है तो जल्दी ही मिलते हैं। Thank you for watching this video.